हेलो दोस्तों, आज की क्लास में हम पढ़ेंगे मानव नेत्र से संबंधित टॉप पचास क्वेश्चन। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। हमारा पहला प्रश्न है, अंतिम पंक्ति में बैठे किसी विद्यार्थी को श्यामपट्ट पढ़ने में कठिनाई होती है, यह विद्यार्थी किस दृष्टि दोष से पीड़ित है? सही आंसर होगा जरा जरा दृष्टि दोष से। अगला क्वेश्चन करेंगे। अगला क्वेश्चन है, अत्यधिक ऊंचाई पर उड़ता हुआ यात्रियों को आकाश कैसा प्रतीत होता है? अत्यधिक ऊंचाइयों पर उड़ता हुआ यात्रियों को आकाश काला रंग का प्रतीत होता है। इसका सही आंसर होगा काला रंग। नेक्स्ट क्वेश्चन, अत्यधिक तीव्रता वाली प्रकाश जब नेत्र पर पड़ता है तो पुतली की साइज हो जाती है। सही आंसर होगा छोटी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपने लेंस की फोकस दूरी को बदलकर दूर या निकट की वस्तु को साफ साफ देख सकते हैं। आंख के इस गुण को क्या कहते हैं? आंख के इस गुण को हम समंजन क्षमता कहते हैं। सही आंसर होगा समंजन क्षमता। अगला क्वेश्चन, अबिंदुकता नेत्र वाल दोष वाले व्यक्ति के चश्मे में किस तरह के लेंस से दोष का निवारण होता है? सही आंसर होगा बेलनाकार लेंस से। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभिनेत्र लेंस किस प्रकार का लेंस है? अभिनेत्र लेंस उत्तल लेंस होता है। सही आंसर होगा उत्तल लेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तन किया जाता है। अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में पश्चामी पेशियों द्वारा परिवर्तन किया जाता है। सही आंसर हो जाएगा इसका ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन हमारा, अभिनेत्र लेंस की वह क्षमता जिसके कारण वह अपनी फोकस दूरी को समायोजित कर लेता है उसे क्या कहते हैं? इसका सही आंसर होगा समंजन क्षमता बोलेंगे उसको हम। अगला क्वेश्चन, अभिनेत्र लेंस में समायोजन की क्रिया किसके द्वारा संपन्न किया जा, जाती है? अभिनेत्र लेंस में समायोजन की क्रिया पश्चामी पेशियों द्वारा संपन्न की जाती है। अगला क्वेश्चन, अलग अलग सिग्नलों की व्याख्या कहाँ होती है? अलग अलग सिग्नलों की व्याख्या मस्तिष्क में होती है। सही आंसर हो जाएगा मस्तिष्क। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करता है। आंख में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को परितारिका आइरिस नियंत्रित करता है। सही आंसर हो जाएगा इसका ये। अगला क्वेश्चन है हमारा, आंखों का व्यवहार किस तरह का होता है? आंखों का व्यवहार उत्तल लेंस की तरह होता है। इसका सही आंसर उत्तल लेंस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंखों में इमेज किस भाग में बनता है? आंखों में इमेज रेटिना दृष्टिपटल भाग में बनता है। सही आंसर हो जाएगा इसका ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आकाश का रंग नीला प्रतीत क्यों होता है? आकाश का रंग नीला प्रतीत इसलिए होता है क्योंकि नीले रंग के प्रकाश के अधिक प्रकीर्णन के कारण। इसका सही आंसर हो जाएगा नीले रंग के प्रकाश के अधिक प्रकीर्णन के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आयु में वृद्धि होने पर मानव नेत्र में समंजन क्षमता घट जाती है, इस दोष को क्या कहते हैं? इस दोष, इस दोष को हम जरा दृष्टि दोष बोलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, एक नेत्र वाले व्यक्ति का दृष्टि क्षेत्र कितना डिग्री होता है? एक नेत्र वाले व्यक्ति का दृष्टि क्षेत्र डेढ़ सौ डिग्री होता है, एक सौ पचास डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक नेत्र वाले व्यक्ति को सारा संसार कैसा दिखाई देता है? एक नेत्र वाले व्यक्ति को दो विमी आकृति का संसार दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है, एक प्रिज्म सूर्य के श्वेत प्रकाश को कितने रंगों में विभक्त कर सकता है? सात रंगों में। सही आंसर हो जाएगा सात रंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सामान्य नेत्र के लिए दूर बिंदु कितनी होती है? एक सामान्य नेत्र के लिए दूर बिंदु अनंत होती है। सही आंसर होगा अनंत। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन हमारा, एक सामान्य नेत्र के लिए निकट बिंदु कितनी होती है? तो निकट बिंदु हमारी पच्चीस सेंटीमीटर सेंटीमीटर होती है। सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कम तीव्रता वाले प्रकाश जब नेत्र पर पड़ती है तो पुतली की साइज हो जाती है, तो पुतली की साइज बड़ी हो जाती है। सही आंसर हो जाएगा इसका बड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दृष्टि दोष से किसी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना के आगे बनता है? सही आंसर होगा निकट दृष्टि दोष में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस दृष्टि दोष में नेत्र को क्रिस्टली लेंस धुंधला अपारदर्शी हो जाता है? तो इसका सही आंसर होगा मोतियाबिंद दृष्टि दोष में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस लेंस का उपयोग कर दीर्घ दृष्टि दोष को संशोधित किया जा सकता है? उत्तल लेंस का उपयोग करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसी वस्तु का प्रतिबिंब आंख के जिस भाग पर पड़ता है उसे क्या कहते हैं? किसी वस्तु का प्रतिबिंब आंख के जिस भाग पर पड़ता है उसे हम रेटिना बोलते हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा रेटिना। अगला क्वेश्चन करेंगे। अगला क्वेश्चन है, कॉर्निया के पीछे एक संरचना होती है जो काले रंग की पेशियों का एक समुच्चय है, उसे कहते हैं परितारिका बोलते हैं उसे आइरिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, कॉर्निया में दोष अर्थात उससे उसके पूर्णतः गोलीय न होने के कारण किस प्रकार का नेत्र दोष पाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा अबिंदुकता। अगला क्वेश्चन है, कौन से बीमार व्यक्ति कभी नेत्रदान नहीं कर सकते? तो ये इसका आंसर होगा एड्स एंड मस्तिष्क रोग से पीड़ित व्यक्ति। अगला क्वेश्चन है, कौन से बीमार व्यक्ति नेत्रदान कर सकता है? मधुमेह से पीड़ित व्यक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, चूजे के दृष्टिपटल में कौन सी कोशिकाएँ नहीं होती हैं? चूजे के दृष्टि पटल में शंकु कोशिकाएँ नहीं होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, जब नज़दीक की वस्तु को देखते हैं तो पाश्चामी पेशियों पेशियों सिकुड़ जाती हैं तो नेत्र का आकार हो जाता है गोल। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, जब नेत्र की पाश्चामी पेशियाँ शिथिल होती हैं तो अभिनेत्र लेंस हो जाता है। उत्तर होगा पतला। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब नेत्र की पाश्चामी पेशियाँ शिथिल होती हैं तो अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी हो जाती है। उत्तर होगा बढ़ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब नेत्र की पाश्चामी पेशियाँ सिकुड़ जाती हैं तो अवनेत्र लेंस की फोकस दूरी हो जाती है तो फोकस दूरी घट जाती है। उत्तर होगा घट जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जरा दूर दृष्टि दोष क्यों उत्पन्न हो जाता है? क्योंकि नेत्र की समंजन क्षमता हो जाती है, कम हो जाती है। इसका सही आंसर होगा कम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जरा दूर दृष्टि दोष किस लेंस का उपयोग कर संशोधित किया जा सकता है? सही आंसर दो फोक्सी लेंस का उपयोग करके। अगला क्वेश्चन है, जरा दूर दृष्टि दोष से में उपयोग की जाने वाली द्विफोक्सी लेंस का निचला भाग किस लेंस का बना होता है? उत्तर होगा उत्तल लेंस का बना होता है। अगला क्वेश्चन करेंगे। अगला क्वेश्चन है, जरा दूर दृष्टि दोष में उपयोग की जाने वाली द्विफोक्सी लेंस के ऊपरी भाग किस लेंस का बना होता है? उत्तर होगा अवतल लेंस का। नेक्स्ट क्वेश्चन, जरा दूर दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति का उपचार किस प्रकार के लेंस से किया जाता है? उत्तर होगा बाईफोकल लेंस के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। अगला क्वेश्चन है, जरा दृष्टि दोष किस कारण उत्पन्न होता है? जरा दृष्टि दोष उत्तर होगा नेत्र की समंजन क्षमता घटने के कारण उत्पन्न होता है। अगला क्वेश्चन करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो नेत्र दूर स्थित वस्तुओं को स्पष्ट नहीं देख पाता है उस नेत्र में क्या होता है? उत्तर होगा निकट दृष्टि दोष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो नेत्र निकट वस्तु को साफ नहीं देख सकता उस नेत्र में होता है दूर दृष्टि दोष। उत्तर होगा इसका ये। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। अगला क्वेश्चन है, दीर्घ दृष्टि दोष मुक्त कोई व्यक्ति किसी वस्तु को स्पष्ट देख नहीं सकता। उत्तर होगा निकट रखी वस्तुओं को। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीर्घ दृष्टि दोष में अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी होती है।
हो जाती है? उत्तर होगा बढ़ जाती है इसकी फोकस दूरी। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा, दीर्घ दृष्टि दोष होने का क्या कारण है? दीर्घ दृष्टि दोष होने का कारण अवनेत्र लेंस की फोकस दूरी का अत्याधिक हो जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन, दीर्घ दृष्टि के निवारण के लिए उपयोग किया जाता है। दीर्घ दृष्टि के निवारण के उत्तल लेंस का उपयोग किया जाता है। सही आंसर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन, दीर्घ दृष्टि दोष उत्पन्न होने के कारण नेत्र गोलक का छोटा होना। इसका सही आंसर हो जाएगा नेत्र गोलक का छोटा होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निकट दृष्टि दोष युक्त वाले व्यक्तियों के नेत्र में किसी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनता है? रेटिना के पहले। इसका सही आंसर हो जाएगा रेटिना के पहले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूरदृष्टि युक्त वाले व्यक्ति के नेत्र में किसी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनता है? उत्तर होगा रेटिना के पीछे।